Hello students, welcome back to Magnet Brains. मैं राहुल गौतम आज आप लोगों के लेके आया हूं 12th क्लास Accountancy से company account, accounting for share capital, illustration number 16 and 17। तो आज के इलस्ट्रेशंस में हम जानेंगे कि अगर ओवर सब्सक्रिप्शन होता है तो उसमें पार्शियल रिजेक्शन और प्रोराटा अलॉटमेंट एक साथ करना है, ठीक है। फिर इसमें हम कॉल्स इन एरियर का कॉन्सेप्ट भी आज हम देखने वाले हैं। तो बने रहिएगा पूरे वीडियो में मेरे साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि Magnet Brains पे आपको मिलता है कंप्लीट एजुकेशन फ्री, वह भी क्वालिटी कंटेंट के साथ। इसी के साथ मैं करता हूं आज का वीडियो शुरू। तो हम सबसे पहले देखेंगे क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 मुझसे पूछता है applications, applications partial allotment to others and no allotment to the rest, ठीक है। Raghav limited was registered with an authorised capital of 10 lakhs, rupees 10 lakhs है भैया ना, ये भी बहुत ध्यान रखने वाली चीज है, ठीक है। नंबर ऑफ शेयर्स नहीं है, डिवाइडेड इनटू 1 लाख शेयर्स। अब ये नंबर ऑफ शेयर्स है ऑफ 10 ईच, एक शेयर 10 रुपए का, 1 लाख से मल्टीप्लाई करोगे 10 लाख का अमाउंट आ जाएगा। द कंपनी ऑफर्ड 60,000 शेयर्स, ठीक है, 1 लाख का तो ऑथराइज है, 60,000 ही इन्होंने इशू किए to public, on which amounts were payable 3 on applications. लिखते जाते हैं, एप्लीकेशन पे 3 रुपए मंगाया, फिर क्या लिखा है, and 3 per share on allotment, allotment पे भी इन्होंने 3 रुपए मंगाया, and the balance when required, balance the required, जब जरूरत पड़ेगी तब मंगवा लेंगे, मतलब तो फर्स्ट एंड फाइनल कॉल बोल दूं मैं इसको, 4 रुपए, ठीक है। चलो फिर क्या लिखा हुआ है, applications for 92,000 shares were received on which the directors allotted as follows. तो देखो 92,000 एप्लीकेशंस आए हैं, ठीक है। चलो अब क्या लिखा हुआ है, 40,000 शेयर्स को फुल कर दिया, ठीक है जी। तो यहां पे 40,000 एप्लीकेशंस को फुल अलॉटमेंट हो गया, ठीक है। चलो इधर जो 50,000 एप्लीकेशंस थी उनको कितना किया, 40%, 50,000 का 40% कितना आ गया, 20,000 शेयर्स। अब एक्सेस कितना हो गया, 30,000 जो हो गया वो एक्सेस शेयर हो गया, ठीक है, एक्सेस हो गया। अब एक्सेस एप्लीकेशन मनी कैसे निकालेंगे, एप्लीकेशन का मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो 30, तो 90,000 जो है वो एक्सेस एप्लीकेशन मनी है। Applicants for 2000 shares well nil, तो इनका तो जीरो है, जो भी है 2000 इनका एक्सेस ही माना जाएगा, और 3 रुपए पर शेयर पे, तो twenty two thousand into three is six thousand rupees जो है वो इनका रिफंड कर दिया जाएगा, ठीक है, क्योंकि इनको कोई अलॉटमेंट नहीं हुआ है। 84,000 were received on as allotment money excluding the amount Carried from the application money, pass the general entries for the above. ठीक हो, तो देखो थर्ड कॉल की तो इसकी एंट्री मुझे पास नहीं करनी है, ठीक है, क्योंकि मुझे नहीं बताया गया कि उन्होंने किया कि नहीं किया इस कॉल को, ठीक है, और ना ही मुझे ये बताया गया कि उस पर पैसा मिला है कि नहीं मिला है, तो मैं उसकी एंट्री नहीं करूंगा। मैं एंट्री किसकी करूंगा, एप्लीकेशन की करूंगा और अलॉटमेंट की करूंगा, ठीक है जी। अब जो मेरा अलॉटमेंट पे, जो मेरा एप्लीकेशन पे एक्सेस मनी आया है प्रोराटा वाला, फिफ्टी थाउजेंड शेयर्स को ट्वेंटी थाउजेंड दिया प्रोराटा, इसके बारे में नहीं लिखा कि रिफंड करना है कि क्या करना है, तो मैं क्या करने वाला हूं, उसको एडजस्ट करने वाला हूं। कहां पे एडजस्ट करूंगा, कहां पे एडजस्ट करेंगे हम इसको जरा बताओ सर। इसको हम एडजस्ट करेंगे कहां पर, अलॉटमेंट के साथ। कहां पे एडजस्ट करेंगे, अलॉटमेंट में। और अलॉटमेंट के ऊपर, अलॉटमेंट के ऊपर जितना भी हो जाएगा, अलॉटमेंट के ऊपर जितना भी हो जाएगा उसको क्या करने वाले हैं हम, वापस करने वाले हैं, ठीक है जी। तो अलॉटमेंट में मुझे कितने रुपए की जरूरत पड़ेगी, twenty thousand into three, twenty thousand into three, sixty thousand rupees की जरूरत पड़ेगी, और नाइन्टी थाउजेंड रुपीज मुझे मेरे पास जो है वो हाँ, इनका एक्सेस पड़ा हुआ है, तो थर्टी थाउजेंड रुपीज को मुझे क्या कर देना चाहिए, रिफंड कर देना चाहिए। बात को समझना बेटा, है ना। देखो फर्स्ट कैटेगरी में तो फुल है और लास्ट कैटेगरी नील है, तो दोनों में कोई समस्या नहीं है एडजस्टमेंट की। एडजस्टमेंट की समस्या कहां पे आएगी, ये वाली कैटेगरी में। ये इस कैटेगरी में मेरे पास थर्टी थाउजेंड एप्लीकेशन एक्स्ट्रा थे और एक एप्लीकेशन पे तीस रुपए जो था वो एक्सेस मनी था, तो टोटल एक्सेस मनी नाइन्टी थाउजेंड हो गया। अलॉटमेंट में कितने रुपए की जरूरत पड़ेगी मुझे, twenty thousand shares multiplied by the three, तो कितने रुपए की जरूरत पड़ेगी, सिक्सटी थाउजेंड रुपीज की जरूरत पड़ेगी। तो थर्टी थाउजेंड रुपीज मैं क्या कर दूंगा, रिफंड कर दूंगा इस कैटेगरी का, ठीक है। और छह हजार रुपए रिफंड कहाँ का करना है मुझे, जिनको कुछ भी, जिनको कुछ भी अलॉटमेंट नहीं हुआ, तो थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज जो है वो मैं रिफंड करने वाला हूँ, थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज जो मैं रिफंड करने वाला हूँ, ठीक है। चलो तो एंट्री करना स्टार्ट करते हैं। एंट्री करने के लिए हमें क्या चाहिए, फॉर्मेट बनाना पड़ेगा, जनरल एंट्री बनाने के लिए बोल रहे हैं, तो फॉर्मेट बना लेंगे इधर हम, आ जाइए। किसका फॉर्मेट बनेगा, जनरल एंट्री का फॉर्मेट बनेगा। ये बन गया मेरा जनरल एंट्री का फॉर्मेट, ठीक है। चलिए भाई, ये जनरल एंट्री का फॉर्मेट बनके तैयार है, ठीक है। चलो हाँ, ऊपर क्या लिखेंगे, general entries in the books of, company का नाम क्या है, Raghav limited. General entries, general entries in the books of Raghav limited, general entries in the books of, in the books of Raghav limited, in the books of Raghav limited, ठीक है। चलिए अब ये फर्स्ट कॉलम जो होता है वो डेट को रिप्रेजेंट करता है, फिर होता है पर्टिकुलर्स, फिर होता है L F that is ledger folio, debit amount and credit amount. First entry क्या करने वाले हैं, एप्लीकेशन रिसीव, डेट नहीं लिखी ना, कोई बात नहीं, तो फर्स्ट एंट्री हो जाएगी बैंक अकाउंट डेबिट एप्लीकेशन की, एप्लीकेशन के साथ पैसे आते हैं, bank account debit to share application, bank account debit to share application account. कितने रुपए से, 92,000 एप्लीकेशंस आए थे और एक एप्लीकेशन पे 3 रुपए का हमने मंगाए थे, ठीक है, 3 रुपए मंगाए थे, यस सर। तो 92 इंटू 3, तो कर लेंगे इसको सॉल्व, 0 0 0, 3 into 2 is 6, 9 into 3 is 27, तो 2,76,000 जो है वो हमें एप्लीकेशन पे रिसीव्ड हुआ। नरेशन क्या बन जाएगा, application received, application received along with the application money. Number 2 पे हम इसको अलॉटमेंट करते हैं तो शेयर एप्लीकेशन ट्रांसफर हो जाता है कहां पर, शेयर एप्लीकेशन ट्रांसफर हो जाता है share capital में। एक्सेस को रिफंड कर देंगे और जो प्रोराटा अलॉटमेंट था उस प्रोराटा अलॉटमेंट पे क्या करने वाले हैं, प्रोराटा अलॉटमेंट का जो एक्स्ट्रा पैसा है उसको हम एडजस्ट करेंगे अलॉटमेंट के साथ, तो उसको कॉल्स इन एडवांस यहाँ पे हम बना के रखने वाले हैं। ठीक बात है जी, यहाँ तक। चलो चलिए ठीक है, तो हमें अलॉटमेंट मनी को <clears throat> एडजस्ट भी करना है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करते हैं हम, पहले एप्लीकेशन को डेबिट कर लेते हैं, ठीक है। तो एंट्री क्या होगी, share application account debit, share application account debit, ये हो गया शेयर एप्लीकेशन अकाउंट डेबिट, ठीक है। टू, टू में क्या आएगा, सबसे पहले share capital ना, फेस वैल्यू, जितने शेयर का अलॉटमेंट किया है उतने रुपए की फेस वैल्यू आप share capital में ट्रांसफर कर दीजिए। तो कितने शेयर्स पे अलॉटमेंट हुआ है, 60,000 शेयर्स पे अलॉटमेंट हुआ है, और एक शेयर पे हमने कितने रुपए मंगाए थे एप्लीकेशन पे, 3 रुपए, ठीक है। टू, अब क्या करना है, टू बैंक कर दो। बैंक करने के लिए क्या करना है आपको, रिफंड अमाउंट आ जाएगा यहाँ पे। तो बैंक रिफंड कितना आ गया, थर्टी थाउजेंड आ गया प्रोराटा वालों का, और सिक्स थाउजेंड आ गया जिनको अलॉटमेंट नहीं हुआ। टू कॉल्स इन एडवांस, अब ये सर कॉल्स इन एडवांस किसका बना लिया आपने, जिनको प्रोराटा अलॉटमेंट हुआ था ना भाई, हाँ जी प्रोराटा हुआ था उनका। तो कितने रुपए से, हम सिर्फ अलॉटमेंट तक ही उनका पैसे का इस्तेमाल करेंगे। अलॉटमेंट पे कितने रुपए चाहिए हमें, ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स अलॉट हुए हैं और तीन रुपए अलॉटमेंट पे चाहिए, तो सिक्सटी थाउजेंड रुपीज यहां से आ जाएगा। देखो अब एंट्री टैली हो जानी चाहिए मुझे, क्रेडिट क्रेडिट देखो टैली हो जाना चाहिए, मतलब मेरा सही है। तो सिक्सटी इंटू थ्री कितना हो जाएगा, वन लाख एट्टी थाउजेंड रुपीज तो मेरा कहाँ चला गया, share capital में चला गया। अब ये थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज मेरा रिफंड चला गया बैंक के माध्यम से, और ये सिक्सटी थाउजेंड रुपीज जो है वो मेरा कहाँ पे चला गया, कॉल्स इन एडवांस। देखो ये तीनों मिला के two lakh seventy six thousand हो रहा है क्या, अगर हो रहा है तो मेरा ये वाला कैलकुलेशन एकदम सही है। नरेशन क्या लिखेंगे, allotment made, allotment made, excess money, excess, excess money, excess application money, क्या किया हमने, adjusted and refunded, adjusted and refunded कर दिया एडजस्ट एंड रिफंड। चलिए क्लियर है जी, हाँ सर एकदम यहां तक बात क्लियर होनी चाहिए आपको। तीसरी एंट्री क्या होगी, हम ड्यू करेंगे अलॉटमेंट को। तो अलॉटमेंट को ड्यू का एंट्री क्या होती है, share allotment account debit, share allotment account debit to share capital, share capital account. कितने रुपए अलॉटमेंट सर, साठ हजार एप्लीकेशंस हैं, साठ हजार शेयर्स अलॉट हुए हैं, इंटू एक अलॉटमेंट पे हमने तीन रुपए मंगाया है, तो वन लाख एट्टी थाउजेंड जो है वो अलॉटमेंट मनी ड्यू हो जाएगा। ठीक, नरेशन क्या हो जाएगा, allotment money due, allotment money due, narration भी हो गया। चलिए अब क्या करना है, अब सर अलॉटमेंट रिसीव कर लो। तो रिसीव करने की एंट्री क्या, बैंक अकाउंट डेबिट, दूसरा कॉल्स इन एडवांस, ये कौन से वाले सर, जो प्रोराटा हुए थे ना, उनका एक्सेस एप्लीकेशन मनी जो हमने कॉल्स इन एडवांस अकाउंट के लिए बचा के रखा था। आप एक कॉल्स इन एरियर अकाउंट और खोल लीजिए, अभी बताता हूं क्यों। Calls in arrear account question पढ़ लिया था मैं, कॉल्स इन एरियर है इसमें। टू क्या हो जाएगा, शेयर अलॉटमेंट, टू हो जाएगा शेयर allotment, ठीक है। चलो अब जरा अमाउंट बहुत इंपॉर्टेंट है, तो शेयर अलॉटमेंट का अमाउंट तो मुझे मालूम है वन लाख एट्टी थाउजेंड आना है, ठीक है। अब बैंक में कितना आना है, देखो क्वेश्चन जरा ध्यान से देखो क्या लिखा हुआ है, rupees eighty four thousand were received allotment as allotment money excluding the amount carried from the application money. Application money का जो एक्सेस था उसको छोड़ के बैंक में कितने रुपए आया, एट्टी फोर थाउजेंड रुपीस आया। तो लिख देता हूं यहां पे क्या, एट्टी फोर थाउजेंड बैंक में लिख देता हूं। कॉल्स इन एडवांस कितना है, हमने कैरी किया था सिक्सटी थाउजेंड, सिक्सटी थाउजेंड लिख देता हूं कॉल्स इन एडवांस में। अब बताओ कितना रुपए नहीं आया, सिक्सटी प्लस एट्टी तो वन फोर्टी, वन फोर्टी फोर और वन एट्टी, कितने रुपए नहीं आए, कितने रुपए नहीं, थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज जो है वो यहां पे हमें शॉर्ट पड़ गया। तो वो क्या हो गया, कॉल्स इन एरियर। हमने पैसे तो मांगे लेकिन उन्होंने पैसे नहीं दिए, तो थर्टी सिक्स थाउजेंड का क्या बन जाएगा यहाँ पे, कॉल्स इन एरियर अकाउंट बन जाएगा कि हमने पैसा मांगा लेकिन शेयर होल्डर ने पैसा नहीं दिया। तो एक तो तरीका यह था कि मैंने आपको बैलेंस फिगर करके बता दिया, दूसरा तरीका यह भी था कि वन एट्टी में सिक्सटी तो ट्वेंटी थाउजेंड वाला तो क्लियर था, जो फोर्टी थाउजेंड वाले एप्लीकेशन थे जिनको फुल अलॉटमेंट हुआ था उनसे कितने मांगने थे, forty into three one lakh twenty thousand मांगने थे, और उन्होंने कितना दिया, एट्टी फोर दिया, तो वन ट्वेंटी माइनस एट्टी फोर करोगे तब भी क्या आएगा, थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज ही आएगा। तो बैलेंस फिगर करके मैंने कॉल सेंड कर दिया। नरेशन आप लिख देंगे, नीचे जगह नहीं मेरे पास तो आप लिख देंगे application money received, application money received and excess money, excess application money were adjusted लिख देंगे। कंप्लीट है जी। तो ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट है, यहाँ पे सॉल्यूशन कंप्लीट है। कुछ और तो नहीं पूछा इस क्वेश्चन में? नहीं सर, जनरल एंट्रीज पूछी थी, मैंने जनरल एंट्रीज बना दी। तो आप स्क्रीनशॉट जल्दी से ले लीजिएगा इस क्वेश्चन का, बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, प्रॉपर स्क्रीनशॉट ले लेंगे। डन। चलिए अब हम मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। अब आता है question number 17। On first April 22 Prarthana Limited was formed with an authorized capital of 90 lakh rupees divided into 9000 equity shares, 9000 equity shares of 100 each। ठीक है जी, नब्बे हजार इक्विटी शेयर्स है, सौ रुपए का एक, तो नब्बे लाख रुपए बन जाएंगे। Company invited application for 80,000, तो ये ऑथराइज हो गई, ये इशूड हो गई। Amount was payable as follows, 30 application, allotment 40, balance first and final call, 30 plus 40 17, balance पे कितना बचेगा, 30 रुपीज बचेगा। Applications for 1 lakh shares were received, applications for 20,000 were rejected, rejection कर दिया सीधा, and the application money was refunded. All calls were made. A shareholder holding 600 shares did not pay the first and final call. So share capital in the balance sheet of the company as per the schedule 3 part 1 of the Companies Act 2013 as at 31st March 2023. बात को समझिएगा, इसमें जनरल एंट्री नहीं पूछी, मुझसे क्या पूछा है, बैलेंस शीट में कैसे डिस्क्लोजर करोगे वो बता दीजिए। आ जाओ, तो मैं बना लेता हूं यहाँ पे क्या, बैलेंस शीट का फॉर्मेट क्या बना लेता हूं मैं यहाँ पे, बैलेंस शीट का फॉर्मेट बना लेता हूं भैया। बैलेंस शीट पूछा तो बैलेंस शीट बता दूंगा। ये बन गया मेरी बैलेंस शीट और ये बन गया मेरा नोट्स टू अकाउंट्स, ये बन गया notes to accounts. Notes to account में क्या चाहिए मुझे, बस अमाउंट और पार्टिकुलर्स। इधर note number, particular and amount, ठीक है। चलिए ये हो गया इधर, हाँ जी सर इधर हो गया और ये हो गया इधर। लिख लेंगे जरा इसको, नरेट कर लेंगे। Extract of balance sheet in the books of Prarthana limited, extract of balance sheet, extract of balance sheet in the books of, in the books of Prarthana limited as on 31st March 23। ये आपका होता है हमेशा की तरह पर्टिकुलर्स और ये होता है लेजर फोलियो, ये होता है अमाउंट, ठीक है। चलो ये पर्टिकुलर्स और ये नोट नंबर 1 और note number 1 is for share capital. यह होता हमारे पास फर्स्ट नंबर पे इक्विटीज एंड लाइबिलिटीज, नंबर 1 होता है शेयर होल्डर फंड और ए होता है इसके अंदर share capital, share capital, ठीक है। ये हो गया। अब share capital कहां से लेके आऊंगा मैं, इधर नोट नंबर 1, इसलिए तो नोट नंबर बना रहा हूं। सबसे पहले क्या लिखूंगा, authorised share capital, authorised share capital कितनी है ऑथोराइज्ड share capital? देखो सर क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, 90,000 equity shares of 100 each, 90,000 equity shares, equity shares at the rate 90 each. फिर क्या आएगा, हाँ अमाउंट भी लिख देंगे, 90 ईच से 90 लाख रुपए का फिगर हो जाएगा यहाँ पे। चलिए फिर क्या आएगा, इशूड। ऑथराइज के बाद क्या आता है, इशूड। इशूड में कितनी है, कितनी इशू की थी, 80,000, राइट, यस सर। तो 80,000 equity shares, 80,000 equity shares at the rate 100 each, sorry 90 each गलत लिख रहा हूं मैं यहाँ पे। एट द रेट कितने का है, 100 रुपए का है ना share, yes sir, at the rate 100 each, 100 each, ठीक है। अब ये कितना फिगर हो जाएगा, 80 लाख रुपए का फिगर हो जाएगा, ये 80 लाख रुपए का फिगर बन गया। अब इशूड के बाद क्या आता है, सब्सक्राइब्ड, सब्सक्राइब्ड कितनी सब्सक्राइब हुई है, फुल सब्सक्रिप्शन था ना, हाँ जी सर फुल सब्सक्रिप्शन था। 80,000 equity shares at the rate 100 each, अभी लिखता हूं फिगर। अब क्या आएगा, कॉल्ड अप, कॉल्ड अप, हाँ जी कॉल्ड अप कितना है, 80,000 equity shares of 100 each, हाँ जी। अब आएगा calls in arrear, less calls in arrears, कितना कॉल्स इन एरियर है, देखो जरा क्वेश्चन में लिखा हुआ कॉल्स इन एरियर। यहाँ पे एक व्यक्ति था, क्या नाम था उस व्यक्ति का, एक मिनट देखते हैं, यहाँ पे लिखा है कहीं, हाँ, a share holder holding 600 shares did not pay the first and final call. First and final call कितने रुपए की थी, 30 रुपए की, तो 600 इंटू 30 कितना बन जाएगा, 0 0 30 इंटू 6 इज 80, 180, 1800 रुपीज उसने पे नहीं किया, नहीं किया, पे नहीं किया तो क्या बनता है, कॉल्स इन एरियर्स, ठीक है। तो ये हो गया मेरा किसका, इशूड का लिख दिया, सब्सक्राइब का अमाउंट भी 80 लैक्स था, सब्सक्राइब का अमाउंट भी 80 लैक्स था, फिर कॉल्ड अप भी 80 लैक्स था, और उसमें से माइनस कर दीजिए क्या, 1500 रुपए, तो क्या बन जाएगा, paid up, that is seventy nine lakh ninety eight thousand five hundred, seventy nine lakh, seventy nine lakh ninety eight thousand five hundred क्या बन जाएगा, पेड अप।
और पेड अप का अमाउंट ही कहाँ जाता है, share capital में, 79,98,500। ये बन गया कंप्लीट डिस्क्लोजर, कंप्लीट डिस्क्लोजर। इस तरह से share capital जो है वो प्रेजेंट होने वाली कंपनी की बैलेंस शीट में। क्लियर बात है जी, हमने लिख दिया। कॉल्स इन एरियर भी दिखा दिया हमने यहाँ पे, पेड अप भी दिखा दिया, और जो ऑथराइज था, सब्सक्राइब था, इशूड था, सब कुछ दिखा दिया। क्वेश्चन का कंप्लीट सॉल्यूशन बन गया। आप प्लीज स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ले लिया, डन। तो यहाँ पे हमारा ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाता है। आप लोग जानते हैं कि Magnet Brains पे कंप्लीट एजुकेशन जो है फ्री मिलता है और हाई क्वालिटी कंटेंट होता है, इसलिए हमेशा चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। हाँ जी, कोई कंफ्यूजन रह जाता है, कोई समस्या होती है, कोई क्वेरी होती है तो कमेंट बॉक्स हमेशा आपका इंतजार करता है। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you so much for the day.